आजके इस वीडियो में हम बात करेंगे इस SmackDown के एपिसोड के बारे में, इस एपिसोड में भी शेक अप दिखना है, वहीं विंटमेक में कुछ बड़ा एलान करने वाले हैं इस एपिसोड में, देखते हैं कि वो क्या होता है और देखेंगे कि या क्या देखने को मिल आजके इस एपेसोड में, I hope वीडियो आपको पसंद आएगी तो लाइक करना मत बुलिएगा, तो बढ़ते हैं मुड़ोई तरफ और शुरू करते हैं वीडियो पहल वज़ा के शो की शुरूआत केविन ओवन्स शो से हुई, आज की स्मेक डाउन के होम डाउन में हो रही थी और उनकी फैमली भी आज एरी ना में बैठी हुई थी केवन ओवन्स कहते हैं कि सूपरस्टार शेक अप होने वाला है और विंस मेकमेन भी आज कुछ बड़ा एलान करने वाले हैं केवन ओवन्स ने कहा कोई बड़ा सूपरस्टार यहां नहीं आएगा क्योंकि उन से बड़ा सूपरस्टार कोई नहीं है Kevin Owens ने इसके बाद अपने guest WWE Champion Coffee Kingston और Xavier Woods को बुलाया Biggie आज नहीं थे क्योंकि वो injured है Kevin Owens कहते है Coffee Kingston तुम्हारा स्वागत है और Russell Minya में तुमने वो कर दिखाया जो कोई भूल नहीं सकता है Championship का तुम्हारा मिला और 11 साल से जिसका इंतिजार था वो तुमने कर दिखाया मैं सभी की तरफ से तुम्हें Congratulations करता हूँ Coffee Kingston कहते हैं तुमने जो किया और fans जो कर रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत थेंक्यू मैंने अपने परवार और दोस्तों के साथ रसल मेनिया का पल मनाया है Xavier Woods कहते हैं कि Biggie यहां इसलिए नहीं है क्योंकि पिछले हफ़ते मैच के दौरान वो इंजर्ड हुए थे लेकिन सूपर स्टार शेक अप होना है और हम इसके लिए रेडी है Kevin Owens कहते हैं तुम लोगों को तीन लोगों की जरुवत होती है तो क्या अगर मैं Biggie की जगे Biggie बनकर New Day जॉइन करूँ और तो मैं मदद कर सकता हूँ तीनों की बात होती है अगर Kevin Owens टीम में आते हैं तो क्या वो उनकी तरह कपड़े और उनकी जैसी हरकत कर पाएंगे Kevin Owens ने Biggie की तरह हरकत करना शुरू कर दिया और Coffee कहते हैं कि Kevin Owens कुछ दिनों के लिए New Day के मेंबर बन सकते हैं Coffee Kingston ने सभी audience से पूछा सभी fans ने इसके लिए हा कर दिया Kevin Owens ने New Day का crop top पहना और Biggie के नाम से New Day को जॉइन कर लिया इसके बाद हमें Finn Balor versus Ali के बीच मैच दिखा Finn Balor को SmackDown में ड्राफ्ट किया गया मैच शुरू हुआ और Ali ने बैलर पर अटेक करा कुस टाइम बाद बैलर ने भी बलटवार करा Ali ने बैलर को सुपर केक बीमारी Ali ने बैलर को टॉप रोप से भी गिराया वहीं पैलर ने मौका देखकर मूव लगा के मैच अपने नाम कर लिया मैच के बाद दौनों ने हैंडशेक भी करा इसके बाद शो बैक स्टेज गया जहां कॉफी किंग्स्टन और जैवियर वोट्स ने केवन होंस को पैनकेक्स ला कर दी और कहा कि उन्हें बिगी का 5 मिट के अंदर सारे पैनकेक्स खाने का रिकॉर्ड तोड़ना होगा केवन होंस पहले मना करते रहे लेकिन बाद में उन्होंने खाना शुरू किया बाद में कॉफी किंग्स्टन और जैवियर वोट्स ने कहा कि उन्होंने बिगी का रिकॉर्ड तोड़ दिया है इसके बाद में शारलेट फ्लेयर वर्सेस कारमिला के बीच मैच दिखा दौनों के बीच वार पलट वार शुरू हुआ शारलेट ने कारमिला को रिंग पोस्ट पर दे मारा बिग बूट भी दिया दौनों रिंग के बाहर भी लड़ती नजर आई जैसे ही मौका मेला कारमिला ना भी फ्लेयर पर अटेक करा शारलेट फ्लेयर ने कारमिला के पैर पर लगातार अटेक करा और एंड में समिशन लगा के फ्लेयर ने मैच जीत लिया इसके बाद लार्स सुलेवन की एंट्री हुई और उन्होंने आके आर्ट रुथ पर अटेक करा और उनकी हालत खराब करके रख दी लार्स सुलेवन कारमिला को भी मारना चाह रहे थे बड़ वो बचके निकल जाती है इसके बाद मैं बैकी लिंच का सेग्मेंट देखा बैकी लिंच कहती है कि सबी ने देखा है कि कैसे मैंने रसल मीने जीत दर्च करी है रो में भी मैं गई थी और मैंने वहाँ भी चैलेंजर को देखा लेसी इवांस के साथ मेरा आजकल जगड़ा चल रहा है लेकिन मैं अपना काम जानती हूँ, मैं किसी से भी लड़ने के लिए तयार हूँ, तभी Ember Moon की एंट्री होती है Ember Moon ने कहा कि बैके लिंच समल कर क्योंकि वो स्मैक डॉन में आ गई है, तभी एंट्री होती है बैली की, बैली ने कहा कि उन्होंने रॉम में काफी काम कर लिया, लेकिन अब वो ब्लू ब्रांड में काम करने चाती है, टेग टीम मैंने टाइटल जीत लिया था, लेकिन अब स किताब मुझे जीतना है, इसके बाद WWE Women's Tag Team Champions Iconics भी सामने आती है, Iconics अब Moon और Belly का मजाग बनाती है, तभी पेज की एंट्री हुई, लास्ट वीक पेज ने कहा था कि वो टीम लेकर आने वाली है, पेज कहती है कि Tag Team Champions को डिफेंड करना होगा अपना डाइटल, पेज पेज ने कहा कि वो इनके लिए यहां नहीं आई है, पेज ने पहले आसका को बलाया और उनकी NXT की एक्स चेंपियन काईरी सेन को बाहर बलाया, बेकी लिंच को छोड़कर सभी एक दूसरे पर अटेक करने लग जाती है, इसके बाद हमें Coffee Kingston, Xavier Woods और Kevin Owens वर्सेज सिजारो शि मैच की शुरुआत करी, रूसेब की साइट से तगला अटेक हुआ, लेकिन Xavier Woods ने बराबर की टक कर दी, तभी Coffee Kingston रिंग में आते हैं, दूसरी साइट से नकामूरा आते हैं, Coffee Kingston ने नकामूरा की हालत खराब करके रख दी, सिजारो भी रिंग में आये और उन्होंने Coffee Kingston को समि SmackDown करने वाला है, वो कहते हैं कि मैं जिसे बुला रहा हूँ, वो WWE का future है और SmackDown को काफी आगे लेकर जाने वाला है, तभी Vince McMahon ने अलायस को बलाया, अलायस कहते हैं कि रसल मेनिया में John Cena उसके बाद Undertaker और Raw में Mysterio ने मेरा सेगमेंट खराब करके रख दिया, लेकिन अलायस ने Vince McMahon को थेंक्स कहा, अलायस परफॉर्म करते तभी Roman Reigns की एंट्री हुई, Roman Reigns ने अलायस पर अटेक करा, चौकाने वाली बात है कि Roman Reigns ने Vince McMahon को भी सुपरमें पंचड़ दिया, और अलायस को लास्ट में स्पियर दी, Roman Reigns ने इस बीच कहा कि SmackDown अब उनका याड है, यहीं आज का SmackDown का एपिसोड खतम हुआ, रॉक के बड़े नाम, Finn Balor, अलायस और Roman Reigns आज SmackDown का हिस्ता बन चुके हैं, वहीं अब साफ है, US Champion Samoa जो अब रॉक का हिस्ता होंगे, बट वो दौनों ही एपिसोड में देखने को नहीं मिले हैं, तो उसके बीचे रीजन अभी समझ में नहीं को प्रेस करें, बिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, थेंक यू